और दोस्तों ये जो वीडियो होने वाला है ये पब्लिक डिमांड पे है। बहुत सारे लोगों ने हमें पूछा कि भाई Vivo Z1 Pro, जी हाँ, बहुत पॉपुलर अच्छा प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो वाला ये फोन है, उसका कंपैरिजन कीजिए Realme X के साथ, क्योंकि लोगों को चाहिए कि हमने ये खरीदना चाहिए या ये। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं whether you should buy Realme X और Vivo Z1 Pro। देखते रहिए। लेकिन दोस्तों कंपैरिजन चालू करने से पहले आप नए हो इधर तो सब्सक्राइब 100% कीजिएगा, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए, सब नोटिफिकेशन भी मिल जाएंगे 100%। सबसे पहले फोन जब हाथ में लेते हो तो कैसे लगता है? मुझे Realme X ज्यादा अच्छा लगता है। ये 196 ग्राम है, ये 206 ग्राम है, थोड़ा मोटा भी है। एंड इन हैंड फील की बात करोगे, वेट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करोगे तो I like Realme X. Yes, this is not bad, but अगर कंपेयर करोगे तो Realme X अच्छा है। दिखने को कौन सा ज्यादा अच्छा है? दोनों मैं कहूंगा बहुत ही ज्यादा सिमिलर है। ये थोड़ा ट्रेडिशनल दिखता है क्योंकि इसमें रेयर फिंगरप्रिंट है, इसमें इन डिस्प्ले आता है इसलिए, और जो कलर भी है, ये कलर जो है पर्ल वाइट या पर्ल ऑफ वाइट जो भी है इसका नाम, बहुत अच्छा दिखता है। It feels more premium. तो अगेन मैं कहूंगा Realme X is slightly better. अब आते हैं डिस्प्ले के पास। डिस्प्ले दोनों का भी अच्छा है, but again Realme X super AMOLED है, 6.53 inch FHD plus super AMOLED display with HDR support. इसमें आता है LCD panel, इसमें गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन है या फिर गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है। इसमें भी प्रोटेक्शन है बट अनस्पेसिफाइड है, प्रोटेक्शन है। So when it comes to display, again I have to say Realme X. Obviously HDR support है, सुपर AMOLED है, आप देख सकते हो दोनों side by side. This looks more punchier, जो कलर्स हैं ज्यादा पंची दिखते हैं, ब्राइट दिखते हैं। इवन वीडियोस वगैरह जब आप देखोगे आपको Realme X ज्यादा पसंद आएगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में। ज्यादा डिफरेंस नहीं है, but Vivo Z1 Pro has latest Qualcomm Snapdragon 712 processor, इसमें है 7110। कुछ 5 टू 10% परफॉर्मेंस बूस्ट मिलता है इस नए प्रोसेसर की वजह से, वैसे ज्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर वेरिएंट्स की बात करते हैं तो इसमें आता है four G B, sixty four G B, six G B, sixty four G B and six G B, one twenty eight G B. और प्राइस के पास आप देखते हो पंद्रह हजार, सत्रह हजार और अठारह हजार इसकी प्राइस है तीन वेरिएंट्स की। इसमें दो वेरिएंट्स आते हैं, four G B, one twenty eight G B and six G B, one twenty, sorry eight G B, one twenty eight G B, और प्राइस है सेवनटीन थाउजेंड एंड ट्वेंटी थाउजेंड। तो प्राइस के बारे में मैं कहूँगा सिमिलर ही है, दोनों के सेम प्राइसेस नहीं है, लेकिन आपको स्पेसिफिकेशंस भी अलग मिलते हैं। इसमें वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज मिलता है, वेरेज इसमें आपको रैम थोड़ी ज़्यादा मिलती है। अगर बेस वेरिएंट के पास देखें six G B, sixty four G B and four G B, one twenty eight G B. So it depends on you क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए, रैम ज़्यादा या स्टोरेज ज़्यादा। लेकिन अगर मुझे कहना है तो दोनों ही सेम है। अगर वैल्यू प्रोपोजिशन आप देखोगे दोनों का सिमिलर है। चलिए दोस्तों अगर स्टोरेज टाइप के पास देखते हो आप तो UFS 2.1 दोनों में भी आता है। अगर डेडिकेटेड SD card slot देखते हो तो बहुत इंपॉर्टेंटली Vivo Z1 Pro में आता है। इसमें there is no hybrid SIM slot, forget dedicated, दो नानो सिम कार्ड बैठते हैं। तो लेकिन one twenty eight G B storage आता है इसमें, so it compensates a bit. फिर भी इसमें ये जीतता है, डेडिकेटेड एसडी कार्ड स्लॉट है। बैटरी के मामले में दोस्तों Vivo Z1 Pro अच्छा है, 5000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी है, इसमें 3765 है, जो इतनी बुरी नहीं है। अगर आप पोर्ट के पास देखते हो, इसमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, इसमें यूएसबी टाइप सी आता है विथ VOOC 3.0 20 वाट का फास्ट चार्जिंग। इसमें भी 18 वाट का डुअल इंजन फास्ट चार्जिंग आता है, but that micro USB port is slightly down. फिर भी मैं कहूंगा Vivo Z1 Pro is winner क्योंकि 5000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी है। Let's talk about OS, Funtouch OS, ColorOS 6 and ColorOS 6। जी हाँ, ये जो Vivo Z1 Pro का नीचे से जो नोटिफिकेशन पैनल और सिस्टम ट्रे वगैरह आता है, I am not getting used to it. और वैसे भी ColorOS 6 is much more streamline, ज़्यादा अच्छा लगता है फनटच OS के कंपैरिजन में। सेंसर्स के बारे में बात करते हैं, सभी सेंसर्स हैं, लेकिन Vivo Z1 Pro में फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर आता है, whereas this one has in display fingerprint sensor. बहुत ही लेटेस्ट है, तो इधर जाएगा पॉइंट। जी हाँ, नोटिफिकेशन लाइट दोनों में ही नहीं है। अगर L1 support, Widevine L1 की सपोर्ट की बात करते हो तो आप Realme X जब खरीदोगे आपको out of the box L1 मिलेगा, इसमें आपको L3 मिलेगा। लेकिन Vivo के वेबसाइट पे कहा है L1, तो शायद सॉफ्टवेयर अपडेट के द्वारा L3 से L1 पे हो जाए, but out of the box this has it, this does not. दोनों ही फोन्स कैमरा टू API को सपोर्ट करते हैं। Out of the box G cam install करके अच्छे अच्छे फोटोज आप निकाल पाओगे। दोस्तों गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑब्वियसली इसका जो प्रोसेसर है थोड़ा अच्छा है, बट पबजी आप खेलो हाई सेटिंग्स पे आप खेल पाओगे, फोर्टनाइट खेलो मीडियम सेटिंग्स में खेल पाओगे, दोनों ही फोन्स में मुझे ज्यादा डिफरेंस नहीं लगा। इनफैक्ट अगर एक्सपीरियंस की बात करूं तो मुझे Realme X का ज्यादा अच्छा लगा, क्योंकि वो you know it has got much better screen to body ratio, AMOLED screen, colours punchy वगैरह दिखते हैं, HDR support है। तो my experience on Realme X ज़्यादा अच्छा था गेमिंग के मामले में, बट परफॉर्मेंस अगर ऑन पेपर देखा गया तो Vivo Z1 Pro ज्यादा अच्छा है। Let's talk about camera. Camera samples भी दिखाएंगे, उसके पहले स्पेसिफिकेशंस के बारे में बोल दूं। इसमें आते हैं ट्रिपल कैमरा, 16 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल। इसमें आते हैं 48 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल। 48 मेगापिक्सल का सेंसर अच्छा है, लेकिन दो ही है। इसमें 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आता है, लेकिन तीन है, जिसमें एक वाइड एंगल भी है। अगर आगे की बात करते हैं तो इसमें पॉपअप सेल्फी आता है 16 मेगापिक्सल का, वेरेज इसमें आता है होल पंच 32 मेगापिक्सल का। दोनों का ही एपर्चर f2.0 है एक्चुअल में, लेकिन स्पेसिफिकेशंस एक जगह, आप जब फोटो निकालते हो तो एक्चुअल में पता चलता है किसका कैमरा ज्यादा अच्छा है। Come on let's find out. दोस्तों अगर नॉर्मल कंडीशंस में आप देखते हो दोनों ही फोटोज अच्छे दिखते हैं, लेकिन क्योंकि हमने इतने सारे फोटोज निकाले, जहां जहां मैं Realme और Z1 Pro को बारीकी से कंपेयर करता हूं तो मुझे डायनामिक रेंज जो है वो Realme X की ज्यादा पसंद आती है। साथ में 48 MP का सेंसर है Realme X में, वेरेस 16 MP का है primary sensor Vivo Z1 Pro में। अगेन नॉर्मल आप खींचोगे फोटोज बहुत सिमिलर दिखते हैं, लेकिन जब आप जूम करते हो तो Realme X के फोटोज थोड़े शार्पर दिखते हैं। दोनों के ही कलर्स मुझे अच्छे लगे। दोस्तों अगर रेयर के फोटोज देखते हो, कोई पर्सन के फोटोज देखते हो तो नॉर्मल छोटी स्क्रीन पे अच्छा दिखता है, बट जब आप जूम करते हो उस फोटो को तो एक्चुअल में पता चलता है। आप देखिए Realme X के फोटोज ने बहुत सारे डिटेल्स रखे हुए हैं, बहुत सारे जगह पे Z1 Pro का जो फोटो है वो थोड़ा मशी आया है, थोड़ा सॉफ्ट आया हुआ है। पोर्ट्रेट मोड में तो और ज्यादा नजर आता है ये। आप देखिए जब जूम करके देखोगे तो डिटेल्स देखिए Realme X में कितने हैं, वेयर एज Z1 Pro में सभी कुछ टोटली स्मूथ हो गया है। डिटेल्स जो है आप मेरे बालों के पास देखिए या फिर दाढ़ी के पास देखिए, कुछ भी पता नहीं चल रहा है, सब कुछ एक हो गया है। वेर एज डिटेल सब Realme X में डेफिनेटली दिख रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज मैं अच्छी जरूर कहूंगा Vivo Z1 Pro की, वाइड एंगल कैमरा बहुत अच्छा है जो Realme X में नहीं है। दोस्तों ये जो फोटो है मैंने जानबूझ के क्लिक की थी, सीधा सन मेरे सामने था, हार्श लाइट था, मुझे देखना देखना था कि भाई डायनामिक रेंज किस फोटो की अच्छी है, and Realme wins hands down. सभी फोटोज में आप देखो मेरा जो फोरहेड है कंप्लीटली ओवर एक्सपोज हो गया है। Realme X में थोड़ी जगह पे ओवर एक्सपोजर है बट डिटेल्स नजर आते हैं। इस फोटो में देखिए पूरा का पूरा मेरा फोरहेड सफेद हो गया है Z1 Pro में। दोस्तों अगर लो लाइट की बात करते हैं, बिल्कुल भी अंधेरा होगा, आप फोटो खींच रहे हो तो Realme X performs much better than Vivo Z1 Pro। मैंने बहुत सारे लो लाइट में भी खींचे, बहुत सारे जगह पे कलर एक्यूरेसी आप देखोगे, थोड़ा ब्राइटनेस देखोगे तो Realme X ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। दोस्तों अगर वीडियो की बात करते हैं, फिर से आप इस वीडियो को देखिए। चलिए मेरा जो वीडियो है वो ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप बैकग्राउंड देखोगे तो देखिए ट्रीज के वगैरह कितने डिटेल्स आए हुए हैं Realme X में। Vivo Z1 Pro में अनफॉर्चुनेटली सब कुछ सफेद हो गया है। और दोस्तों सेल्फी वीडियो के पास आप देखते हो तो सेम जैसे रेयर में है वैसे ही फ्रंट में है, ओवर एक्सपोज बहुत जगह पे हो जाता है, वेर एज Realme X का डिसेंट वीडियो खींचता है सेल्फी कैमरा के साथ भी। तो मेरा वर्डिक्ट क्या है दोस्तों, वैसे ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था मुझे चूज करने के लिए, बट दोनों ही फोन्स में बहुत सारी चीजें अच्छी हैं। पहले बात करते हैं Vivo Z1 Pro के। 5000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी है, डेडिकेटेड SD card slot है, नो मूविंग पार्ट है इसके अंदर, फास्ट चार्जिंग भी है।
सो, अच्छा प्रोसेसर 712 का प्रोसेसर है which is slightly better than Realme X। तो अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए, स्लाइटली अच्छा प्रोसेसर चाहिए, ट्रिपल कैमरास चाहिए, वाइड एंगल लेंस है जो Realme X में नहीं है, तो आप इसके पास देख सकते हो। लेकिन बाकी सब चीजों में Realme X is wonderful. दिखने को मुझे ये ज्यादा अच्छा लगा। कैमरा डेफिनेटली इसका बहुत ज्यादा अच्छा है। डुअल कैमराज है इसमें, ट्रिपल कैमराज है, लेकिन ये डुअल कैमरा जो है 48 मेगापिक्सल फ्लैगशिप सेंसर के साथ आते हैं, तो Realme X उस बारे में अच्छा है। इसका स्टोरेज ज्यादा बड़ा है, इसमें नेगेटिव है, जी हाँ, SD card slot dedicated या हाइब्रिड नहीं है इसमें। जो प्रोसेसर है मैं कहूंगा ठीक ठाक है, इसमें 712 है, इसमें 710 है। स्क्रीन दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले है, हमेशा आप डिस्प्ले के पास देखते हो, एमोलेड डिस्प्ले का जो मजा होता है वो कुछ और ही है। तो ओवरऑल दोस्तों अगर मुझे विनर चूज करना है तो मैं कहूंगा Realme X। जी हाँ, USB type C है, एमोलेड स्क्रीन है, अच्छा कैमरा है, दिखने को अच्छा है। There is one downside, SD card slot नहीं है, अगर होता तो ज़बरदस्त होता। और प्राइस भी मैं कहूँगा बहुत ही एग्रेसिव है। Overall my winner is Realme X। आप हमें बताइए आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में, अगर आपको विनर चूज करना है तो कौन सा करोगे। देखिए ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू हो गया, बहुत सारे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के साथ अग्री नहीं करेंगे। मुझे कुछ चीजें स्मार्टफोन में इंपॉर्टेंट होती है जो मुझे लगता है Realme X में है। इसमें भी बहुत सारी अच्छी चीजें हैं जो आपको इंपॉर्टेंट होगी, इसलिए Vivo Z1 Pro आपका विनर हो सकता है। क्या लगता है आपको? कमेंट्स। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक कीप Trakin.